तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं नया चाप्टर जिसका नाम है लीनियर इन इक्वेशन इन इक्वेशन मतलब नॉट इक्वल इन वन वैरियेबल वन वैरियेबल अच्वा वैरियेबल क्या होता है जैसे आगा में लिकूं फाइव एक्स ब्लस सब्स तो इसमें जाएं कि वैल्यू टो चेंज हो नहीं सकती इसलिए यह होता है कॉंस्टेंट वैपर और एक्स अच्छा एक्स की वैल्यू अब अगर हम मालीची मान रखते हैं यह व्यूजागा तोटल 5 into 1 कितना होता है 5 तो यह हो जाएगा 5 into 2 तो इसकी वैल्यू चेंज हो रही है इसकी वैल्यू वैरी कर रहे है इस वैरी करने के वजह से इस एकस को बोलेंगे हम वैरी एवल तो इस चाप्टर में हम इन इक्वैल्स पाढ़ेंगे इन उक्वेशिं सपढ़ेंगे एक वैरी यह आइक्वैयूब नहीं यहां तो इसको कैसे सौ्फ करेंगे से 5x is equal to 9 minus 4 फिर हो जाएगा x is equal to 5 by 5 कट कट के answer is 1 x की value कितनी हो गई थी 1 लेकिन इस बार जहां भी देखिए equal का sign था इस बार equal का sign ना होके यह आएगा या तो 5x plus 4 9 से बढ़ा हो सकता है या तो 5x plus 4 9 से छूटा हो सकता है या तो यह भी हो सकता है कि 5x plus 4 9 के बढ़ावर हो या बढ़ा हो या 9x plus 4 9 से छूटा हो या बढ़ावर हो तो यह चार जो sign है less than greater than less than or equal to और greater than equal to यह चार उसका लाती है inequalities इन इक्वाइलिटीज इन इक्वाइलिटीज तो कुछ रूल्स है रूल्स पहला अच्छे बात होता है क्या 536 बढ़ा है बिल्कुल है ठीक है तो अगर मैं 5 में सबसे पहले addition करूं इसी चीज़ का तो अगर मैं जैसे addition करूं टू का तो 5 प्लेस तू और 3 तो तो यह कितना होता है 7 यह कितना होता है 5 अभी भी 5 बढ़ा है तो addition करने की वाज़े से यहां पे sign को कोई फर्क नहीं पढ़ेगा तो दूसरा अब क्या करता हूं मैं सब्ट्राक्शन करता हूं 5-2 3-2 कितना होता है 3 कितना हो जाता है 1 अभी साइन वही कर वही रा गया यह वारा साइन वही है सेम है तो इस वाले केस में भी नो साइन चेंज था इस वाले केस में भी नो साइन चेंज आया अच्छा अब क्या करेंगे हम तीसरा मुल्टिप्लिकेशन करते हैं थोड़ा से ही डिफरेंट है मुल्टिप्लिकेशन अच्छा था फाइव ग्रेटर धन थी था अगर अब हम फाईव में टू इंटू करते हैं और थ्री में भी टू इन ना होता है यह 10 जयता है 6 अभी तैन बड़ा है शिक्से पतलब नो साइन चेंज यह वाला साइन चेंज ही नहीं हुआ अच्छा अकर यह तो अपी टूट से था ठीक है अकर मैं यही अब फाइब इंटू माइनस टू कर तो यह कितना होता है साइन यह साइन इधर होगा क्योंकि मैंने स्क्स बड़ा होता है मैं निस सिंसे तो साइन इस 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 डिरेक्शन में था अब यह इस में हो गया साइन चेंज हो जाता है कब when multiplied by negative number या positive से किया था तो कोई फरक ही नहीं पड़ा था सेम ही चांग था कि जब negative से कर दिया सांग चेंज होगा है when multiplied by a negative number inequality sign reversed change होगा अग्दम उल्टा हो ठीक है अब दिखते हैं की division में जाब होता है कि अब फाइब रिटर दिन थ्री था इसको ले लिजिए फिस्टीन इसको ले लिजिए टैन अगर मैं इसको फाइब से डिवाइड बड़ता हूं दोनों को ठीक है तो यह हो जागा फाइब थ्री और यह हो जाएगा तो अभी भी नो साइन चींज देखें नो साइन चेंज लेकिन अभी प्लस फाइब से डिवेशन था अब देखिये 15 को ही अधर 10 अब डिवाइड करते हैं 15 को माइनस 5 से 10 को की माइनस 5 से तो यह आजाएका माइनस 3 यह आजाएका माइनस 2 और इस बारी जी की साइन हो गया तेखिए जेस्ट रिवर्स हो गया तो वें डिवाइद पाइ नेगतिव नमबर तो अचरी दिवैरर्स हो गया तो अब लोग ने पढ़ा कि इटेशन में और हैंशन चेंज नहीं होता है subtraction में sin change नहीं होता है multiplication में sin change जब plus sin से multiply करेंगे positive sin plus positive number से multiply करेंगे तो कोई sin change नहीं होगा लेकिन negative number से multiply करते हैं sin क्या हो जाएगा reverse हो जाएगा sin reverse जब when multiplied by a negative number when multiplied by a negative number equality sign reversed inequality sign just only division में भी positive number से कुछ नहीं होगा divide करने पे ठीकिन जैसी negative number को negative number से divide करेंगे sin क्या हो जाएगा reverse हो जाएगा अब आगे हम क्या करते हैं कि examples लेते है example में a is greater than b है ठीक है exact वह चीज़ है अगर a में हम c add करेंग और b में भी हम c add करेंगा तो no sign change जाएगा addition में no sign change अच्छा दूसरा example a माइनस c b माइनस c अब no sign change अच्छा a into c और b into c sorry बड़ी classes में multiply करने का सब्सक्राइब यह होता है तो no sign change जब positive number से लेकिन यही अगर अब multiply कर देंगे minus c से और इसको multiply कर देंगे minus c से sign क्या हो जाएगा reverse तो इसमें क्या हो जाएगा sign reverse अच्छा division में अगर a डिवाइड करेंगे c से ठीक है और b डिवाइड करेंगे c से तो no sign change क्यों? क्योंकि positive number से divide कर ले ठीक है लेकिन अगर इसको a को ही minus c से divide कर तो और b को भी minus c से divide कर तो sign क्या हो जाएगा sign reverse हो जाएगा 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 in addition there is no sign change in subtraction there is no sign change in multiplication by positive number there is no sign change but if you multiply a number by a negative number the sign will reverse like for example 15 and 10 15 normally 10 से लेकिन अगर when multiplied by a negative number the sign reversed and division division में like if you divide something by a positive number there will be no sign change but if you divide something by a negative number there will be a sign change there the sign will simply reverse तो पहला एक्साम्पल है कि x plus 5 is greater than 12 इसमें find x ठीक है x की value हमें find कानी है तुम कैसे करेंगे अच्छे normally अगर मैं आपको question देता कि x plus 5 is equal to 12 अगर equation का question होता है तो यह 12 इधर जाके जैसे इधर minus 5 हुआ है इधर भी जाके minus 5 होगा लेकिन subtraction हुआ है subtraction में निका कहा था subtraction में no sign change sign change नहीं नहीं होता है यह वाला sign ऐसी exactly यहीं नहीं होता है तो इसका answer क्या होगा x is greater than 7 तो यह कैसे solve 5 x 9-4 subtraction no sign change 5 x is greater than कितना हो जाएगा 5 अब यह 5 आहां के नीचे divide में चला जाएगा यह हो जाएगा 5 divided by 5 कट-कट के 1 तो division हुआ है पर 5 positive number यह देखें positive number रही है प्लस 5 ही है division by positive number तो no sign change sign फिर भी गही रहेगा तो क्या होगा x is greater than 1 ठीक है आच्छा तो एक और question करते हैं 5 x minus 4 is less than 9 ठीक है चले तो इस पर minus है तो इधर चाहिए प्लस हो जाता है हमें पता है and addition में no sign change तो plus 4 and sign exact वही का वही रहा no sign change आपको पेपर भी लिखना नहीं है यह बस आपको करके दिखाने मैं आपको बताने के लिए अच्छा यह कितना हो जाएगा हम एक और question करते हैं कि कि minus 5x plus 4 is greater than 9 यह यह बस इस इस में ठीक है यह minus 4 उधर जाके plus 4 इधर जाके क्या होगा negative हो जाएगा subtract हो जाएगा तो यह हो जाके 9 minus 4 not sign change है ना ठीक है अब दिखिए यह हो जाके minus 5x 5 ठीक है यह minus 5 है और यह यहां जाके divide होगा तो division by negative number हो रहा है इसमें क्या होता था sign reverse हो जाता है just right यह हो जाएगा x मेंचे का इधर जाके 5 divided by minus 5 हो जाएगा इधर ना होके अब इधर हो जाएगा sign क्या होगा reverse होगे यह x is greater than minus 1 की answer आया हो ठीक है तो यह solution है इसका एक और कोशिन गुना से करते हैं 7 plus 9 9x is greater than 11x plus 2 ठीक है यह कैसे सोल होगा अब देखे 9x है इधर 11x है तो 9x को इधर बेज देते हैं यह हो जाएगा 7 11x plus 2 इधर 9x इधर आके केतना हो जाएगा 9x negative subtraction हो रहा इधर जाके अचा 2 को इधर ले आते हैं negative subtract हो जाएगा तो फिर भी no sign change ठीक है तो अब यह कैसे सौल होगा यह होजाएगा 5 2x ठीक है अचा यह इधर आके divide होगा 5 by 2 हो जाएगा फिर भी no sign change क्यों? positive number से में divide होगा है ठीक है तो यह answer होगा 2.5 x is less than 2.5 ठीक है यह is the solution